नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel NRJ finance पर। तो फिर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Airtel के बारे में और उसके साथ में कुछ स्टॉक्स भी रहेंगे दोस्तों। सो फर्स्ट थिंग जो कि वीडियो बेसिकली जिसके लिए हम लोगों हम लोग बना रहे हैं that is Airtel. तो मैंने चूंकि I think 600 के रेट्स पर uh, इस स्टॉक को काफ़ी लाइक किया और I also have this stock. Now what would be my strategy, because I think so many people are having Airtel at the price, you know, maybe 600 plus or maybe 590 plus, maybe 580 plus. So what should they do? Because uh, last time अगर आप देखो 7% या 6.5% almost अपने हाई से Airtel गिर चुका है। तो Airtel के बारे में हम लोग दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं। उसके साथ में कुछ और स्टॉक्स हैं जैसे कि दीपक फर्टिलाइजर, इन्फोसिस, टीसीएस। हालांकि ये सारे स्टॉक्स मैंने आप लोगों को पहले से ही बता रखे थे, लास्ट के वीडियोस में देखोगे आपको मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक चीज और अगर आप लोग ध्यान दे रहे होगे तो एनएमडीसी ऑलरेडी अगर देखोगे अच्छा खासा 130 के आसपास आ गया है। मॉयल की बात करें, इस स्टॉक को मैंने कल ही Twitter पे देखे शेयर किया और 23 फरवरी को ये स्टॉक, ये जितने भी स्टॉक थे आ, मैंने आई मीन पोस्ट कर दिए थे। तो मॉयल ने भी आज 174, 173 का टारगेट बना दिया। बट जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, you can see 30% minimum return चाहिए, चाहे वो कोल इंडिया हो, चाहे एनएमडीसी हो या फिर मॉयल हो, रखे रहिए इन स्टॉक्स को। और इसके साथ में हाँ, Twitter को अगर आप फॉलो करना चाहते हैं, at the rate V K N R J हमारा Twitter हैंडल है, वहां से आप फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए बिना समय को गंवाते हुए Bharti Airtel पर चलते हैं। तो दोस्तों जिन लोगों का भी देखिए एक्यूमुलेशन Bharti Airtel में 600 के लेवल के आसपास में है, आ, उनको देखिए एक होता है बहुत ही शॉर्ट टर्म पे, तो जिनको बहुत ही शॉर्ट टर्म पे निकलना था उन लोगों को पता था कि 590, जी हाँ 590 स्टॉप लॉस था और 590 पे निकल गए तो बहुत अच्छा, कॉन्ग्रेचुलेशंस। उसके बाद में दूसरा स्टॉप लॉस जो मिला था वो था 580 का, राइट, उस पे भी अगर निकल गए बहुत अच्छा दोस्तों। लेकिन जिनका लॉन्ग टर्म व्यू था डेफिनेटली वो I think निकले भी नहीं होंगे। तो उनके लिए मैं बता दूं कि अगर आप देखोगे ये 200 डीएमए जो है सिंपल मूविंग एवरेज लाइन, यहीं से इस स्टॉक ने रिवर्स लिया, that is very good, okay. तो अब अगर Bharti Airtel मान लीजिए आपके पास है तो आप क्या करोगे? अगर आप लास्ट लास्ट क्वार्टर की परफॉर्मेंस देखो, लास्ट के टू क्वार्टर्स की परफॉर्मेंस Bharti Airtel में, तो फिर डेफिनेटली वो इंप्रेसिव है। इसके अलावा सिंगापुर से केवल न्यूज आ जाए कि उन्होंने आ, कुछ परसेंटेज शेयर्स में आ, सेल कर दिए हैं जिस और इसकी वजह से अगर शेयर इतना देखिए धड़ाम से गिर गया है तो डरने की बिल्कुल जरूरत नहीं। Reason I think I am not sure about the what was the percentage of share but it was in crores. तो सप्लाई ज्यादा हो गई उस दिन और प्राइस गिर गया। उसके बाद में दूसरा और न्यूज आया ये जियो वगैरह का, रिलायंस का अगर आप देखोगे सस्ता प्लान आ गया तो उसका भी कहीं थोड़ी बहुत हलचल थी, लेकिन कोई डरने की बात नहीं है। अब आप एक काम कर सकते हो, जिन्होंने 600 पे बाई किया वो 540, 530 इसके आसपास भी अपनी जो भी आपका होल्डिंग अमाउंट है, सपोज आपके पास 100 स्टॉक्स है तो यहाँ पे आप 30 स्टॉक्स या फिर 20 स्टॉक तो एटलीस्ट खरीद लो। तो दोस्तों 30 या 20 स्टॉक्स आप यहाँ पे एक्यूमुलेट कर सकते हैं और सिंपली मैंने भी यही किया है और मैं इसको होल्ड रखने वाला हूं फिर से। जी हाँ, मैं फिर से इसको होल्ड रखूंगा 560 से लेकर के 600, तो ये अभी शॉर्ट टर्म के लिए ही है। लॉन्ग टर्म पे I am again telling you 800, जी हाँ 800 का लेवल मैं 800 के लिए इस स्टॉक को होल्ड करके रखने वाला हूं। मुझे आ, समय की कोई प्रॉब्लम नहीं है और जैसा कि मैं जानता हूं कि I mean you also know that Reliance cannot be a single owner और we can say Reliance can't have monopoly in this market. तो अगर आपको इसके बिजनेस पे भरोसा है आप होल्ड कर सकते हैं और मैं तो करने वाला हूं 800 के लेवल पे, आप चौंकोगे जरूर, बट यस। और ये जितना देखिए नीचे अभी आएगा इस पे टेन टू ट्वेंटी परसेंट की बाई बाइंग और लगाऊंगा। हाँ, जिन सज्जनों को अगर देखिए वो चाहिए closing basic stop loss long term वाला भी चाहिए तो मैं उनको बोल देता हूं कि क्लोजिंग बेसिक स्टॉप लॉस देखिए अपना 390 का है, ऑलमोस्ट 200 पॉइंट का। उसके पहले का चाहिए कोई बात नहीं, मैं आपको उसके पहले का भी दे देता हूं। तो क्लोजिंग बेसिक स्टॉप लॉस ऐसे में आपके फोर, आपके पास 485 का रहेगा। अब ये आपको डिसाइड करना है क्या करना है। वैसे मैं पर्टिकुलर इसको होल्ड रख रहा हूँ ना। तो जो बात करनी थी airtel के बारे में, सिंपली होल्ड रखो, कोई डरने की जरूरत नहीं है और dip में और बाई करो and I think it should come above 600 plus, maybe 640, 660 also, uh, after this next quarter result और maybe within 2-3 months also. अब चलिए बात करते हैं नेस्ले इंडिया की। दोस्तों ये स्टॉक मैं कल ही अपने ट्रैक पे ले लिया था और इसको अपडेट करना भूल गया actually, but still it's not late. और नेस्ले को अगर देखो आप तो नेस्ले जो है हमें एक तो 16,870 या 16,900 यानी कि ऑलमोस्ट 16,900 का टारगेट देने वाला है। उसके बाद में गैप, आई मीन इसके ऊपर ब्रेकआउट आता है, नहीं क्लोजिंग 16,900 की अगर मिलती है, उसके ऊपर मिलती है, then 17,500 is waiting for me and after that Nestle India is going for 18,000, 18,500। Stock बहुत अच्छा है, जिसको भी इस पे एक्युमुलेशन करना हो अपना आप एनालिसिस कर लीजिए, अपने सल जो भी आपके एडवाइजर हो उनसे कंसल्ट करके आप देख सकते हैं इस स्टॉक को। But yes I am I can see 18,000 in Nestle India if it is closing above, you know, 16,900 and it will close. Now coming to TCS. TCS में एक अच्छी बात ये, एक मैंने पूरा प्लान डिस्कस किया था TCS में कि किस तरह से इसमें SIP करनी है, किस तरह से इसमें एक्यूमुलेशन करना है, और वो प्लान आपको मिल जाएगा दोस्तों, Telegram चैनल पे मिल जाएगा, मे बी Twitter पे भी मैंने दे रखा हो, ठीक है। तो अगर आप लोगों को Telegram चैनल ज्वाइन करना है, that is t.me/nrjfinance, अभी Telegram चैनल का नेम है NRJ Finance. जी हाँ, आप इस Telegram चैनल पे जाकर के ऐड हो सकते हैं। और दोस्तों लिंक का ध्यान रखना क्योंकि डुप्लीकेट चैनल्स भी हैं सेम नाम पर, तो उससे बचिएगा। Next Twitter handle already you know @vickynrj। YouTube में आप वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों कोई भी स्टॉक की वीडियो मिस ना हो इसलिए बेल आइकन को हिट कर दो। इसमें आपका एक रुपए भी नहीं लगना है, जैसे अदर चैनल सब्सक्राइब कर रखे होंगे, बस एक बेल आइकन हिट कर दो ताकि कभी सोते सोते नींद ना आ रही हो आपको तो आराम से आप देख सकते हैं वीडियो और सो सकते हैं। So coming back to TCS, then Deepak fertilizer. Okay, मजाक कर रहा हूं दोस्तों, सो नहीं सकते। आई मीन जब भी आपको आ, कोई भी स्टॉक के बारे में, मैं भी मैं किसी स्टॉक में वीडियो बना रहा हूं, हो सकता है वो स्टॉक आपके portfolio में हो, तो आपको वहां पे आ, कहीं ना कहीं कुछ इन्फॉर्मेशन जरूर मिल जाएगी। अब जैसे आप सोच रहे होगे तो मैं दीपक फर्टिलाइजर का ही बता दूं। दीपक फर्टिलाइजर मैंने पहले तो, हालांकि आप भूल जाइए, पहले तो आप मेरे वीडियो देखोगे जब ये ऑलमोस्ट you know 113, 107, 90 चलता था, तब मैं बोलता था 180 का लेवल। अब दोस्तों 180 का लेवल कंप्लीट हुआ, उसके बाद फिर से स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा था, राइट। और आप अगर Telegram में चेक करोगे जाके, दीपक फर्टिलाइजर को मैंने 2 या 3 डेज बैक ही केवल इसको बोल अपडेट कर दिया था कि ये स्टॉक हमें 200 के लेवल देने वाला है, और दोस्तों दीपक फर्टिलाइजर हमें 218 तक के लेवल दे चुका है। लेवल आप Telegram में फिर से चेक कर सकते हो दीपक फर्टिलाइजर के। Similarly same story is of Infosys also. तो दोस्तों 1300 के ऊपर जो क्लोजिंग बनी है इन्फोसिस में, that is really very good. अब बस एक इसकी क्लोजिंग और चाहिए 1320 के ऊपर। जी हाँ, 1320 के ऊपर अगर इन्फोसिस जाता है ना, क्लोज करता है ना, it is going to show us 1360 यानी 1360 और 1400 के लेवल फिर से बिल्कुल ऑन द कार्ड। और अगर इसके ऊपर ये क्लोजिंग मेंटेन नहीं कर पाता है तो फिर से आपको एक अपॉर्चुनिटी मिलेगी इस स्टॉक को ऐड करने की, that is also very good. और जिनको देखिए स्टॉप लॉस चाहिए, लॉन्ग टर्म एसएल जो है क्लोजिंग बेसिस का 1230 का है। Then TCS done, Airtel done, Bajaj finance की चलिए बात करते हैं। बजाज फाइनेंस का दोस्तों मैंने ट्रेड जो चार्ट है वो आई थिंक Twitter पे भी शेयर कर दिया है, तो आप वहां पर देख सकते हो। But let me explain you. यहाँ पे देखिए क्लोजिंग बेसिस स्टॉप लॉस अपना रख लेना फिफ्टी टू थर्टी का, यानी बावन सौ तीस का अगर हम लोग स्टॉप लॉस क्लोजिंग बेसिस रखते हैं बजाज फाइनेंस में। तो आई थिंक ये स्टॉक अभी थोड़ा प्रेशर जरूर मिल रहा है इसको, but yes it is having momentum to go again 5500, 5700 again. तो हमें बस ये देखना है क्लोजिंग बेसिस अगर ये 5230 यानी 5230 के नीचे अगर ये क्लोज होता है थोड़ी कमजोरी आ जाएगी स्टॉक में, but people who are holding for long term they can keep stop loss around you know 4660 level closing basis, यानी कि उसके बीच में आता जाए तीन तीन सौ पॉइंट के गैप में अपनी SIP कर दो इसमें। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर हिट कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जो मैं किसी स्टॉक पे बनाऊं आप तक पहुंच जाए। Thank you guys.